हुआ मॉडल पेपर है 2023 के लिए। यही सेम मॉडल आपका अगले अर्धवार्षिक एग्जाम का रहेगा, यही सेम मॉडल आपका वार्षिक एग्जाम का रहेगा। तो क्या कुछ है पैटर्न, आइए हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। प्यारे बच्चों, एक बार आप शेयर कर दीजिए, अपने कॉलेज के ग्रुप में डाल दीजिए, स्टेटस लगा लीजिए, ठीक है। तो प्रारंभ करते हैं। देखिए, आ, जैसा कि आप जानते हैं तीन घंटे पंद्रह मिनट, वो अलग बात है कि आपके कॉलेज में दो घंटे का ही पेपर बना दिया जाए। पूर्णांक आपका सत्तर रहेगा, लेकिन लगभग लगभग निन्यानवे परसेंट कॉलेजेस में यही रहता है पैटर्न। सत्तर में, सत्तर का पूर्णांक होगा और तीन घंटे सवा तीन घंटे का पेपर आपका होगा। प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट हैं आपको पेपर पढ़ने के लिए दिए जाते हैं। प्रश्न पत्र आपका दो खंडों में होगा, खंड आ और बा होगा। खंड आ में बीस अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न दिए जाएंगे और खंड बा में पचास अंक के वर्णात्मक प्रश्न, यानी वर्णात्मक मतलब डिस्क्रिप्टिव यानी विवरणात्मक, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख निर्धारित अंक अंकित हैं। समझिएगा, सबसे पहले देखिएगा कि यहां पर खंड आ दिया हुआ है और इस खंड आ में आप देखेंगे तो आपको जो 20 प्रश्न मिलने वाले हैं, ये 20 प्रश्न कैसे मिलेंगे? ओ एम आर बेस्ड होंगे, ओ एम आर पर आधारित होंगे। इन 20 प्रश्नों का उत्तर आपको ओ एम आर पर देना होगा। ओ एम आर शीट भी आपको एग्जाम के टाइम में कॉपी के साथ दी जाएगी। तो 20 अंक का आपका ओ एम आर अर्थात 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो होंगे वो ओ एम आर पर आप उसका उत्तर देंगे और बाकी के बचे 50 अंकों के जो प्रश्न होंगे वो आप कॉपी पर लिखेंगे। चलिए हम सबसे पहले ओ एम आर वाले ये प्रश्न हल कर लेते हैं। ओ एम आर कैसे फिल करनी है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, सिलेबस पूरा हो चुका है, वहां पर आप जाकर के देख सकते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न देखिए, सबसे पहले भारतेंदु युग की विशेषता नहीं है। नंबर एक, भारतेंदु युग ने साहित्य को जनजीवन से संबद्ध किया, यह भी विशेषता है। भारतेंदु युग में नाटकों की रचना प्रचुर मात्रा में हुई, बिल्कुल। भारतेंदु के प्रभाव से एक अच्छा लेखक मंडल तैयार हो गया, बिल्कुल। भारतेंदु युग की समय सीमा 1900 से 1918, बस यही गलत है आपका। तो इसमें कहा है कि जो विशेषता नहीं है तो यही घा वाली नहीं है, यानी भारतेंदु युग जो है, ये जो कथन है ये वाला आप इसको टिक कीजिए। भारतेंदु युग अठारह सौ सत्तावन यानी अठारह सौ लगभग अठारह सौ सत्तावन या यूं कहे कि अठारह सौ पैंसठ से लेकर के सन 1900 ईस्वी तक चला था। 1900 से 1918 तक द्विवेदी युग चला था। 1918 से 1936 तक छायावादी, 1938 से लेकर के 1943 तक छायावादोत्तर युग चला था। तो इस प्रकार आप समझिए।
दूसरा प्रश्न है, आप क्या गोला भरेंगे? घा वाला, डी गोला भर देंगे। कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र चंद्रिका के संपादक का नाम आपको बताना है। तो प्यारे बच्चों, इसमें बालकृष्ण भट्ट गलत है, प्रताप नारायण गलत है, प्रेमचंद गलत है। राइट आंसर आपका होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। जी हाँ, कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र चंद्रिका के जो संपादक हैं वो आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। हिंदी में आधुनिक आलोचना का प्रारंभ कब से माना जाता है? तो आधुनिक आलोचना का प्रारंभ आपका आधुनिक काल से माना जाता है। ठीक है, आधुनिक काल से माना जाता है। मंत्र कहानी के लेखक का नाम बताइए। तो मंत्र आपका मुंशी प्रेमचंद की कहानी है, तो ये ठीक कर दीजिएगा बी ऑप्शन। किस काल को हिंदी काव्य का स्वर्णयुग कहा जाता है? तो हिंदी काल का स्वर्णयुग मध्यकाल यानी भक्ति काल को कहा जाता है। मध्यकाल को कहा जाता है, मध्यकाल में भक्ति काल को स्वर्णयुग कहा जाता है। तो मध्यकाल में भक्ति काल आया, लेकिन भक्ति काल ऑप्शन नहीं है, मध्यकाल है, तो आप मध्यकाल टिक कर दीजिए। आदिकाल की कविता का प्रमुख विषय क्या था? राष्ट्रीयता की भावना, ईश्वर में सहज विश्वास, आश्रयदाताओं की प्रशंसा, रीति ग्रंथों का निर्माण। तो यहां पर जो राइट आंसर आपका है आश्रयदाताओं की प्रशंसा। ठीक है, तो ए वाला ऑप्शन आपका सही है। रामचरितमानस की कथा का मूल स्रोत बताइए। तो रामचरितमानस की कथा का मूल स्रोत वाल्मीकि रामायण है। क्या है? वाल्मीकि रामायण है। ठीक है, साखी शब्द रमैनी किसकी रचना है? साखी शब्द रमैनी कबीर दास की रचना है, यानी जिसको आप बीजक के नाम से जानते हैं, इसी को बीजक भी कहा जाता है, जिसे आप साखी शब्द रमैनी कहते हैं। इसी, इसी में संकलित है, बीजक में साखी शब्द रमैनी संकलित है। ठीक है, श्रृंगार रस की विशेषता नहीं है, यानी श्रृंगार रस में क्या होता है? तो देखिए, श्रृंगार रस जब आप पढ़ेंगे तो इसका स्थायी भाव उत्साह ये गलत है, नहीं है विशेषता ना, तो ये गलत है, यही नहीं है, यही तो यही आपका का सही है। देखो संयोग श्रृंगार रस में श्रृंगार रस के दो भेद हैं, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, स्थायी भाव रति है। ठीक है, तो ए वाला ऑप्शन आपका सही है। पूछ रहा है कि श्रृंगार रस की विशेषता नहीं है, तो ये जो है का वाला स्थायी भाव उत्साह, ये वीर रस का होता है। किसका होता है? वीर रस का होता है। ठीक है, तो ए वाला लगा दो। बंदौ गुरु पद पदुम परागा, सुरुचि सुवास सरिस अनुरागा, अमिय मूरी मैं चूरन चारु, शमन सकल भवरुज परिवारु, सुकृत शंभुतन विमल विभूति, मंजुल मंगल मोद प्रसूति। ये कह रहे हैं कि इसके प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं हैं। बेटा मात्राएं निकालना हम आपको छंदों में बता चुके हैं। तो बंदौ, बंदों में बा में दो मात्राएं हैं, तो इसको आप ऐसे लिखेंगे। दा में एक है, एक है गुरु, एक एक है प द, एक एक है प दु मु, एक एक है प और रागा में दो दो हैं। तो दो दो चार पाँच तीन आठ दो दस दो बारह दो चौदह दो सोलह, तो इसमें हो गई सोलह मात्राएं। सुरुचि एक दो तीन मात्राएं, सुबास एक दो मात्राएं, एक मात्रा एक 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 मात्रा, एक एक दो दो मात्राएं, तो चार दो छः तीन नौ चार तेरह तीन सोलह मात्राएं। तो सोलह सोलह मात्राएं प्रत्येक चरण में है। यहाँ पर खा आप लगा दीजिएगा राइट आंसर। तरनि तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, झुके कूल सो जल पर सनहित मनहु सुहाए। पूछ रहा है कि इस पंक्ति में अलंकार क्या है, तो देखिए ता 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 ता, तो क्या हुआ? अनुप्रास अलंकार। यथाशक्ति में कौन सा अलंक समास है, तो समास विग्रह कीजिए। यथाशक्ति में वैसे तो आपका अव्ययी भाव समास है। क्या है? अव्ययी भाव समास है। और इसका शक्ति अनुसार, ठीक है, यथाशक्ति, शक्ति अनुसार ये आपका विग्रह हो जाएगा, शक्ति के अनुसार। माता पिता दिन रात आदि के बीच किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है, तो ये योजक चिन्ह है, ठीक है, डैश लगाओ, योजक चिन्ह है। खा वाला आपका सही है, योजक चिन्ह है। अस्थि शब्द का तद्भव बताइए, तो अस्थि का आपका हड्डी हो जाएगा। चिड़िया का तत्सम शब्द क्या है? चटका। चिड़िया का तत्सम शब्द है चटका। अज्ञान का विलोम, अज्ञान का क्या हो जाएगा? ज्ञान, ज्ञान अज्ञान, ठीक है। कमल, राजीव, जलज, नलिन आदि क्या कहलाते हैं? तो ये पर्यायवाची शब्द हैं। कमल के पर्यायवाची राजीव, जलज, नलिन। महाशय का संधि विच्छेद क्या होगा? महाधन आशय, महाधन आशय महाशय, तो खा आपका सही होगा। भानु शब्द का पंचमी विभक्ति द्विवचन का रूप बताइए। पंचमी विभक्ति और द्विवचन भानुभ्याम होगा तो खा हो जाएगा आपका। बीसवां और अंतिम प्रश्न देखिएगा आप ओ एम आर वाला, तो क्री धातु विधिलिंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप बताइए, ठीक है। तो क्री धातु विधिलिंग लकार चाहिए के अर्थ में, ठीक है, चाहिए के अर्थ में लगता है, तो ये बताइए। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा कुर्यातम, ठीक है। कैसे चलेगा रूप, कैसे चलेगा विधिलिंग लकार में आप पढ़ेंगे कुर्यात, कुर्याताम, कुर्युः, कुर्याह, कुर्यातम, कुर्यात, कुर्याम, कुर्याओ और कुर्याम, ठीक है। तो कुर्यातम इसका रूप बनेगा। अब आपका आता है खंडबा, और खंडबा में कहता है आपसे, क्या कहता है खंडबा में? खंडबा में कहता है कि निम्नलिखित गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
तो यहाँ पर नीचे दिया गया लेखक गुरु से किस प्रकार की ज्योति विकीर्ण करने का निवेदन कर रहा है। महागुरु नई आशा, नई उमंग, नए उल्लास की आशा में आज इस देश की जनता तुम्हारे चरणों में प्रणति निवेदन कर रही है। आशा की ज्योति विकीर्ण करो। किस प्रकार की ज्योति? तो आशा की ज्योति, ठीक है, यहाँ उत्तर आप लिखेंगे आशा की ज्योति। कृतज्ञता से आप क्या समझते हैं? कृतज्ञता का मतलब होता है कृतज्ञ और कृतज्ञ, कृतघ्न दो शब्द होते हैं। कृतज्ञता अर्थात कृतज्ञ का मतलब है किया हुआ याद रखने वाला, ठीक है। कृतज्ञता का अर्थ है कि कोई यदि हमारे साथ कुछ उपकार करता है तो हम उसे नहीं भूलेंगे, यही कृतज्ञता, अर्थात किसी का किया हुआ याद रखना ही कृतज्ञता है। कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करने से क्या अभिप्राय है? कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करो, आज भी हम तुम्हारी अमृतोपमम वाणी को भूल नहीं गए हैं, ठीक है। तो, अ, कृतज्ञ भारत का प्रणाम अंगीकार करने का अर्थ है कि महागुरु के प्रति जो महागुरु ने अपनी अमृत के समान वाणी फैलाई है, हम उसको नहीं भूलेंगे, यही है इसका अभिप्राय, ठीक है। और दुनिया में दो अमोघ शक्तियाँ हैं, शब्द और कृति। दो अमोघ शक्तियाँ हैं, शब्द और कृति। इसमें कोई शक नहीं कि शब्दों ने सारी पृथ्वी को हिला दिया। तो अब इसका देखिएगा, शब्द और कृति से लेखक क्या तात्पर्य क्या है? शब्द और कृति से लेखक का क्या तात्पर्य है? शब्द और कृति, यानी शब्दों ने सारी पृथ्वी, शब्द से तात्पर्य है सारी पृथ्वी को हिला दिया, अंतिम शक्ति तो कृति है, कृति की है। देखिए यहाँ पर जो है बता रहे हैं हम आपको, तो शब्द और कृति से लेखक का तात्पर्य पूछा गया ना, तो यहाँ पर शब्द का और कृति का तात्पर्य देखो, शब्द का तात्पर्य वाणी है, वाणी है, और कृति का तात्पर्य है कर्म, ठीक है, कर्म। तो कृति शब्द से तात्पर्य वाणी और कृति से तात्पर्य कर्म है। गांधी जी ने किसकी उपासना की? गांधी जी ने शब्द और कृति इन दो महाशक्तियों की उपासना की, ठीक है। गांधी जी ने वाणी और कर्म की उपासना की, यानी शब्द और कृति की उपासना की। कस्तूरबा कैसी महिला थी? कस्तूरबा धार्मिक महिला थी, धार्मिक थी, साथ साथ कर्मनिष्ठ महिला थी। क्या थी? कर्मनिष्ठ और धार्मिक महिला थी। अगला देखिएगा, पद्यांश आया है, इसके नीचे भी प्रश्न दिए हैं, और ये तीन दूनी छः, ठीक है, ये छह अंकों में आना है, तीन प्रश्न करने हैं, तीन प्रश्न उसमें भी करने हैं, गद्यांश में भी, वो भी छह अंकों में आपको मिलेगा।
मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई, मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। जाके सिर मुकुट मो मेरो पति होए, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोए, मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई, दूसरो न कोई। तो मेरे तो गिरिधर गोपाल, मीराबाई कहती हैं मेरे तो एकमात्र गिरधर गोपाल हैं और दूसरा मेरे कोई सगा संबंधी नहीं है। जिसके सिर पर मोर मुकुट है बस वही मेरा पति है और कोई नहीं। तात मात भ्रात बंधु अपनों न कोई, अपना तो इस दुनिया में न तो कोई तात यानी पिता है, न भाई है, न बंधु है, न माता है, कोई नहीं है। छाड़ी दई कुल की कानी कहा करी है कोई, मैंने कुल की कानी अर्थात परिवार की चिंता छोड़ दी है, कोई अब क्या करेगा। संतन ढिंग बैठी बैठी लोक लाज खोई, हमने लोक लज्जा समाप्त कर दी है संतों के ढिंग माने पास पास बैठ करके। आंसुअन जल सींच सींच प्रेम बेली बोई, और अपने आंसुओं के जल से सिंचन करके मैंने प्रेम की बेल बोई है। अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई, अब वह प्रेम की बेल जो लता हमने बोई थी वो फैल गई है, अब उसमें आनंद के फल लगेंगे। भगत देख राजी हुई जगत देख रोई, मैं भक्ति देखकर तो प्रसन्न हो गई लेकिन इस संसार की नश्वरता को देखकर मैं रो पड़ी। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोई, दासी मीरा कहती है कि हे मेरे गिरधर गोपाल अब मुझे तारो यानी मुझे मोक्ष दो। तो अब ये प्रश्न देखिएगा, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई से क्या तात्पर्य है। तो इसमें मीराबाई कहती हैं कि मेरे मात्र गिरधर गोपाल हैं और मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। मीरा के काव्य में व्यक्त रहस्यवाद का परिचय दीजिए। मीरा के काव्य में व्यक्त रहस्यवाद का परिचय दीजिए। देखिए ये थोड़ा सा क्लिष्ट प्रश्न है कक्षा नौ की दृष्टि से। मीरा के काव्य में व्यक्त रहस्यवाद का परिचय दीजिए। तो अब इसमें रहस्यवाद का परिचय आपको देना बड़ा कठिन है, ठीक है। तो ये ऐसे प्रश्न बनेंगे भी नहीं आपको, ये समझिए। मीरा ने किस भाषा में रचना की है, ठीक है, मीरा ने किस भाषा में रचना की, तो ब्रज में। तो यहाँ पर आपको रहस्यवाद वाला प्रश्न छोड़ देना है। कुल मिला के आपको दो में से एक ही गद्यांश कर, पद्यांश करना है, दो में से एक पद्यांश करना है, तो एक जो सरल हो वो करिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में, पुलक प्रकट करती है धरती हरितृणों की नौकों पर, मानो झूम रहे हैं तरु भी मंद पवन के झोंकों पर। पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बना, उसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भीक मना। जाग रहा ये कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है, भोगी कुसुमायुध योगी सा बना दृष्टिगत होता है। इसमें पहला प्रश्न कह रहा है कि उपरोक्त पंक्तियों में वर्णित प्रकृति की सुंदरता को अपने शब्दों में लिखिए। तो चारों अर्थात सुंदर चंद्रमा की चंचल किरणें जल और थल अर्थात धरती और जलाशयों में क्रीड़ाएं कर रही हैं, और अवनि अर्थात धरती और अंबर माने आकाश, आकाश तल में और पृथ्वी तल पर, आकाश तल में और धरती पर सफेद धवल उज्जवल चांदनी बिछी हुई है, और हरित तृणों अर्थात हरे हरे तिनकों के नोकों के माध्यम से धरती पुलकन प्रकट कर रही है। तो ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो मंद मंद पवन के झोंकों के कारण तरु भी झूम रहे हैं ये देख करके। ठीक है, ये प्राकृतिक वर्णन है। कौन धनुर्धर जाग रहा है? तो लक्ष्मण जो है, लक्ष्मण धनुर्धर जाग रहा है। ठीक है, पंचवटी में किसकी कुटी बनी हुई है? पंचवटी में सीताराम लक्ष्मण की कुटी बनी हुई है। ठीक है, चलो अब यहां कह रहा कि अपने शब्दों में इसका एक ससंदर्भ हिंदी अनुवाद कीजिए इस गद्यांश का। श्री कृष्णस्य मातुलः कंसः अत्याचारी शासकः आसीत्। श्री कृष्ण का मामा कंस जो था वो अत्याचारी शासक था। कुल मिला के जब मैंने वहां पढ़ाया है आपको बुक में तो बहुत बहुत ही अच्छे से हमने पढ़ाया है, बहुत एक एक मीनिंग के साथ। यहाँ शीघ्रता करेंगे थोड़ी सी, क्योंकि आपका पेपर हल कराना है पूरा तीन घंटे का, मात्र तीस चालीस मिनट में। तो श्री कृष्णस्य मीन्स श्री कृष्ण के, मातुलः मीन्स मामा, कंसः मीन्स कंस, अत्याचारी अत्याचारी शासकः शासक आसीत माने था। श्री कृष्ण का मामा कंस जो था वो अत्याचारी शासक था। सा माने वह, पूर्व माने पहले, स्व माने अपनी, भगिन्या माने बहन, देवक्या माने देवकी, श्री वासुदेवेन माने वासुदेव के, सह माने सात, विवाहम अकरोत विवाह किया। उसने अपनी पहले अपनी बहन देवकी का वासुदेव के साथ विवाह किया। पश्चात बाद में पश्चात और बाद में आकाशवाणी आकाशवाणी के आकाशवाणी ने देवकी पुत्रेण आकाशवाणी के द्वारा, आकाशवाणी आकाशवाणी के द्वारा देवकी पुत्रेण देवकी के पुत्र के से स्वमृत्युम अपनी मृत्यु का समाचारम विज्ञाय समाचार जानकर उभौ अपि दोनों को भी कारागारे कारागार जेल में निक्षिपत डाल दिया। तत्रैव माने वहां कारागारे कारागार में श्री कृष्ण जाता, श्री कृष्ण का जन्म हुआ। एक ही करना है तो एक ही करेंगे हम। चक्षुषा मनसा कर्मणा च चतुर्विधम प्रसादयति आलोकम तम लोकोनुप्रसीदति। चक्षुषा अर्थात नेत्रों से, मनसा मन से, कर्मणा चा और कर्मों से, चतुर्विधम चार प्रकार से, चार प्रकार से, नेत्र से, मन से और कर्म से और वचन से। मनसा वाचा कर्मणा और चक्षुषा, यानी चार प्रकार से। एक तो मन से, देखो एक तो मन से, वचन से, कर्म से और नेत्रों से, ठीक है। नेत्रों से, मन से, वचन से और कर्म से, इस चार प्रकार से प्रसादित या लोकम, लोकम मतलब होता है संसार या दुनिया को, लोगों को प्रसादित प्रसन्न करता है। जो इस संसार को इन चार चीजों से प्रसन्न करता है, तब माने उसको लोकोनुप्रसूदत प्रसीदति, प्रसीदत माने प्रसन्न करता, तो उसको संसार भी प्रसन्न करता है, ठीक है। अब यहाँ पे आएगा दीपदान एकांकी लक्ष्मी का स्वागत। ये क्वेश्चन हम करा चुके हैं, प्लेलिस्ट में पढ़े हैं। लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के प्रमुख पात्र का चरिचित्रण कीजिए और जीवन परिचय सारे चैप्टर्स के साथ करा चुके हैं, तो वैसे ही लिखना आप। एक श्लोक याद कर लेना है, आएगा, हमेशा आता है और प्रश्नोत्तर भी आएंगे। इसमें कहा गया रामकृष्ण से कहा महान संदेशः, इसका उत्तर लिखिए। कीदृशी मार्गः सर्वोत्तम भवति, रामः गंभीरेण केन समः आसीत्, सर्वेषां जनानां प्रिय। तो इसमें दो करना होगा, आप कर दीजिएगा। मुहावरे लोकोक्ति में से किसी एक का अर्थ बताना और एक ही का वाक्य प्रयोग करना है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर एक का अर्थ बताएंगे तो एक अंक और वाक्य प्रयोग कर देंगे तो एक अंक और मिलेगा, दो नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है। तो देखिए उल्टी गंगा बहाना परंपरा के विपरीत काम करना, एक अनार सौ बीमार एक ही वस्तु के लिए कई लोगों द्वारा प्रयास किया जाना, आटा गीला होना, ठीक है, आटा गीला होना यानी विपत्ति में विपत्ति पड़ना, गरीबी में विपत्ति पड़ना, आस्तीन का सांप होना, कपटी मित्र, ठीक। अब देखो वह आंख से काना है, सह नेत्रेण काणः, संस्कृत अनुवाद करना है, सह नेत्रेण काणः अस्ति। सज्जन सुख से जीते हैं, सज्जनः सुखेन जीवति और सज्जनाः सुखेन जीवन्ति, ठीक है। और राम जाता है, रामः गच्छति और बालिका पढ़ती है, बालिका पठति, ठीक। शुल्क मुक्ति के लिए आप प्रिंसिपल को पत्र लिख ही देंगे और अपने प्रधानाचार्य को संबोधित करते हुए प्रार्थना पत्र लिख दीजिएगा, वो तो आप रोज ही लिखते होंगे हमें लगता है। अब आपको अगर हिंदी में सत्तर में सत्तर लाने हैं तो क्या करना होगा, सत्तर में सत्तर लाने के लिए हमने प्लेलिस्ट बना दी है, ए टू जेड कोर्स हमने पूरा कर दिया है।
थोड़ा बहुत बचा है, यानी बचा कुछ है नहीं, प्रैक्टिस सेट और मॉडल पेपर्स बचे हैं वो करा देंगे, है ना, एक दो चैप्टर बचे हैं वो करा देंगे। बाकी प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है 2023 के लिए, आराम से पढ़ते रहिए। 70 में 70 आप अवश्य लाएंगे, मैं गारंटी लेता हूं, चूंकि आप इस बार भी जो 2023 में एग्जाम दिए हाई स्कूल में, आप देखिए 100 में 100 बच्चे लेकर के आए हैं, यानी 70 में 70 लेके आए हैं और 30 वो मिल गए, 100 हो गए। तो सब्सक्राइब कर लीजिए अभी Gyansindhu Coaching Classes और जल्दी से जल्दी जो है आप 70 में 70 लाने का प्रयास करें।